आज हम बनाने जा रहे हैं पोहे से बहुत ही टेस्टी नास ता उसके लिए मैंने ये लिया एक कटोरी पोहा ये नॉर्मल जो हम बनाते हैं वही वाला है इसे एक बड़े बर्तन में कर लेते हैं इसमें थोड़ा सा पानी डालके कि इसमें पाउडर सा रहता है तो वह अच्छा नहीं लगता उससे थोड़ा सा मारा पोहा टेस्ट में भी अच्छा नहीं हो रहता है तो इसे हम थोड़ा सा पानी और डालकी इसका पानी ये निकाल देते हैं पहले ये दो बार वाश का लिया अब इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसे ज्यादा नहीं हमें एक मिनट के लिए छोड़ना है जिससे यह पोहा हमारा सॉफ्ट हो जाए एक मिनट हो गया है अब यह देखो हमारा अच्छे से फूल भी गया है अब एक बटतन ले लेते हैं इसमें इसका पूरा पानी निकाल अब लेते हैं इस तरह से चंग पूरा च्छान देया है इसमें जो एक्षा पानी यह व्यों धश्य देख देन लेंगा तो कि और फी भी निट के लिए इस तरह से चोल देता है हमें हमारा को यह हैर इसके पानी पूरा निकल गैश्यों इसे मेह बड़े वड़तन में डाल ऐसे हाद की मदद से मैस करें अज़ितने टोलचार हलाएगा पूरा मैस हो गया हम में इसमें डाल दूंगी मैंने तीन गुबले हुए आलो ठंडे कर लिए उनको इस ते से ग्रेट कर लिया था यह डाल देती हूए एक बड़े साइच की प्याज इसे भी बारीक चॉप कर लिया है मैंने एक सिम्पला जैसे मेरे पाल ग्रीन थी है तो आपके पाल यह यह राड वी है तो आप वह भी डाल सकते हैं और इसमें डाल देती हैं कुछ मसाले एक चमछ लाल मिर्च पाउडर टेस्ट के साब से नमक एक चमछ जीरह पाउडर एक चमछ चाहट मसाला आदा चम्मच गरम मसाला एक चम्मच धनिया पाउडर और थोड़ा सा हरा धनिया और पहले हम इन सब चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं अब यह देखिए इस तरह से मैंने पूरा मैस कर लिया है अब इसमें डाल दूँगी इसमें और अच्छा क्रिस्पी पन लाने के लिए दो चम्मच चावल का आठा अगर आपके बाद चावल का आठा ना हो तो आप इसमें सूझी भी यूज कर सकते हैं इससे दो चीजोंगी एक तो इसके क्रिस्पी जादा होगा दूसरा इसमें चाटा भी मिक्स कर लिया, अच्छे से मिक्स हो गई है, इसमा मैंने सिर्फ दो चम्मा चाटा डाला है, इससे ज्यादा की जरुवत नहीं पड़ी हुझे, अब हम क्या करेंगे, इस्पून की मदद से, जितनी बड़ी हम टिक्की बनाते हैं, उतना बड़ा पीस हम इसमें से अब मैंने हाथों पर थोड़ा सा ओईल लगा लिया, जिससे कि थोड़ा सा ये बनाने में आसानी होझे, वैसे तो चिपकता नहीं है, पर जिससे बनाते हैं तो वो अच्छे लगते हैं देखने में, और इस तरह से प्रेस करते हुझे जैसे टिक्की बनाते हैं हम, उस तरह लगते हैं, वैसे बना बना के तैयार कर लीएं अब हम क्या करेंगे, एक एक पीस लेंगे ये फेश्त थोड़े थोड़े तिल जो सफेद वाले रहते हैं इससे ही यह है एक। उमारा नास्ता देकने में अच्छा लगता है और खाने में भी जो तील आते हैं थोड़े से वह भी अच्छे लगते हैं और आज कल ठंड का मौसम है तो तील अच्छे रहते हैं यह इसी तरह से सब तयार कर लेते हैं अब मैंने एक fry पेन में ऑइल गरम होने रख दिया था अम इसमें डाल देती हो एक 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 इतरह से खट लें और जादा तेज भी नहीं होना थाए और जादा घलक गरम भी नहीं होना थी यह क्यूंकि कि जब हम इसमें यह डालेंगे तो फिर क्या है हमारा यह ठंडे है और ज्यादा गरम नहीं होगा तो उतना ओइल पीने रेंगे वह हमारे नास्ते को तो इसलिए थोड़ा तेज ही सही है हमारा अब इस तरह से जितने आराम से आएंगे इसके अंदर उतने हमें डाले है करने जाएंड डाल दिया और अभी हम इने तो से तीन मिनट इसी तरह से छोड़ देते हैं इससे जिससे की एक साइड में से थोड़ा सा यह पग जाए अब 2-3 मिनट हो गया है आव हमें एक स्पून की मतल से इने पलाट देते हैं और दूसरी साइड से भी अच्छे से नास्ता तयार हो गया और बिल्कुल बहुत ही करारा और आप हम इसे निकाल लेते हैं अब हमारे पोहा कटलेट या पोहा पकोड़े बनके तयार है अगर आपको यह रासिपी पसंद आए तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक करें शेयर करें कमेंट करें और चैनल को सुस्क्राइब करें मिलते हैं इसी तरह की एक मज़ेदार टेस्टी नई रासिपी के साथ